प्राम राम पगेल अगुसा मैं हूँ आरजे रेक्स 94.3 माँ एफेम सूँ और हर मंगलवार एक छोटी कहाणी लेना आपरे सागे जुड़ूं और कोशिश करूं कि कुछ सकारात्मक संदेश, सकारात्मक सोच आपा एक दूसराओं साजा कर सकां जीवन में आगे बढ़ सकां आजरी कहाणी है ताडा, चाबी और हतोडारी हर गाऊं में, ढाणी में, शेहर में आपने ताडा, चाबीरी दुकान मिले ही मिले और इन ताडा, चाबीरी दुकान रे माई ने एक बड़ोस हतोडों भी आपने जरूर दीखतो रहला है नि? जेर्नली लोग गाववर मायने, शेहरा मायने, जठे भी मौना ताड़ा है, अगर वेने चाभी गमजावै, तो पहली वे चाभी बनवावन वास्ते आवे अगर चाबी नहीं बढ़े या चाबी नहीं लागे तो पचे अंत में जो सहरो है वो है हतोडो जिन्नों विने ताड़ाने तोड़नों पड़े तो एक दिन ताड़ो जो है विन मनरी या बात के भई मैं इत्तो शक्तिशाली हूँ पर लोग मनहेंगों लास्ट में याद क्यों करें मन तो पहली याद करनों चीज़े तो वो चाबी ने केवे के भई चाबी एड़ो थारमाई ने कई है तो तो इतीक सी है छोटी सी है और त तो यूँ ताड़ा ने खोल देवे लोग था नहेंगों पहली याद करें मने को याद ही नहीं करें एड़ो पच्छ गई है तो चाबी जो है वह हत्रोडा ने जवाब देवे केसा बहुत सरल बात है मैं कहीं करूं मैं ताड़ा रहे दिल रहमाई न जाऊं दिल मैं जान व और पच्छे वहिने निवेदन करूं गुजारिश करूं समझों वहिने कहूं कि खुल जा तो वह खुल जावे आपरो केस अलग है आप जदे चाबी घंजावे या ताड़ों नहीं खुले जदे आपने जनता याद करें और आप कोई समझाईश नहीं करो आप कोई बात कर पहार करो आप तो विने एक दम तोड़ दो अगर देखियो जावे हतोड़ा भाई तो आप इन ताड़ा ने खोलो को नहीं आप तो वही ताड़ा ने नश्ट कर दो तोड़ दो तो बस ओच फरक है इन वास्ते चाबी ने पहली याद करें और आपने बाद में और दोस्तो इन कहाने रे जियों और जियों जिन्दगी रे माईने भी आप याद राग जो कि अगर आपके इने दिल रे माईने जाओ जगा बनाओ विने समझुला तो वह आपने ता उम्र याद करें ला गुसा डाट फटकार हूं आपरो काम भले थोड़ी दिरवास्त रह जावेला पर आगला रे मनमाईने बहुत बड़ो निशान रह जावेला वो शायद आपने माफ करे या नहीं करे तो इन कहानी रे मकसद हूं एक छोटो सो संदेश एक छोटो सो निवेदन आप सबासों ओई जहे कि जीवन रे माईने चाबी जो है विनु आपा प्रेणा लिवा और अगरे दिल रे माईने जान लोगाने समझना रो प्रयास करा वाने तोड़नो वानमाते गुस्सो करनो एह बहुत आसान तरीका है पर याद राग जो इनु आप कदी किने भी जहन में दिल में जगानी बना पावला तो आगर आज री मारी कहानी आपने चोखी लागी रह त चलो आज कुछ चोखो होना जीवन में पॉजिटिव सकारात्मक सोचरे सागे आगे बढ़ां